Hello students, today we will be discussing about Aulacophora flavicollis, which is also known as Raphidopalpa flavicollis. ठीक है, इसका कॉमन नेम है बेटा रेड पंपकिन बीटल। बेटा ये एक वेजिटेबल पेस्ट है, ठीक है, जिसको आपको डिटेल में पढ़ना है। जो आपका एंटोमोलॉजिकल सिक्स सेम का सिलेबस है उसके अंदर आपको इसको डिटेल में स्टडी करना है। ठीक है, सबसे पहले हम इसकी क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसकी क्लास है बेटा इंसेक्टा। ठीक है, इंसेक्टा के क्या करेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि एक इंसेक्ट है, उसके थ्री पेयर ऑफ अपेंडेजेस हैं, two pair of wings and one pair of antenna. ठीक है, उसके बाद इसका ऑर्डर कॉलियोटेरा। टेरा का मतलब होता है विंग्स, कोलियो का मतलब होता है विंग केस। इसका एक्चुअली क्या होता है, इन इंसेक्ट्स के का जो एक्सोस्केलेटन होता है बेटा बहुत हार्ड हो जाते हैं। ठीक है, जो इसके विंग्स होते हैं ये इतने हार्ड होते हैं कि एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं जिसको हम बोलते हैं इलिट्रा या फिर विंग केस। यानी जिन इंसेक्ट्स के अंदर विंग केस है उसको हम ऑर्डर में रखते हैं इलिट्रा, कोलियोटेरा के। फिर इसकी फैमिली आती है बेटा क्राइजोमेलिडी। क्राइजोमेलिडी के अंदर जितने भी लीफ बीटल्स, यानी वो सभी बीटल्स जैसे दिखने वाली चीज़ें जिनकी हार्बिवोरियस हैबिट्स हैं, इसी की वजह से उनको हम लीफ बीटल्स भी बोल देते हैं। ठीक है, फैमिली के बाद इसका genus Aulacophora and species is flavicollis. ठीक है, तो ये इसकी क्लासिफिकेशन है, class Insecta, order Coleoptera, family Chrysomelidae, genus Aulacophora and species is flavicollis. अब हम इसकी अकरेंस की बात करें बेटा, ये पेस्ट सबसे ज़्यादा कहाँ मिलता है? ठीक है, ये पेस्ट ना आपको मतलब जितने भी क्यूकरबिटेसी फैमिली के वेजिटेबल्स ग्रो किए जाते हैं ना, जहाँ जहाँ पर भी, वहाँ पर ये पेस्ट बड़े कॉमनली आपको मिलेगा। जैसे Asia, Africa, South Europe, Australia, India. India के अंदर बेसिकली हरियाणा, पंजाब एंड उत्तर प्रदेश में। ठीक है, अगर हम इसके प्राइमरी होस्ट की बात करें बेटा, इसका प्राइमरी होस्ट है पंपकिन, ठीक है, जिसको हम कद्दू बोलते हैं, कुकुम्बर, खीरा, घिया, तोरी, टिंडा, जो आपको नहीं पसंद होता है ना, ये सभी आपकी क्यूकरबिटेसी फैमिली के मेंबर्स हैं और ये इसके प्राइमरी होस्ट हैं। अगर हम इसकी हैबिट की बात करें ना बेटा, सबसे ज़्यादा डैमेज कोज ना ये अप्रैल मई मंथ में करते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात है, घिया तोरी टिंडा कब आता है? गर्मियों में ही आता है ना, अप्रैल मई जून जुलाई, है ना। तो इसकी life cycle, इस ये फसल इस टाइम आ रही है तो यानी इसका पेस्ट भी इस टाइम आ रहा है। ठीक है, और इसका पेस्ट जो डैमेज कोज कर रहा है वो अप्रैल मई में कर रहा है। ठीक है, और बाकी ये सर्दियों के टाइम में ना हाइबरनेशन में चला जाता है, इनएक्टिव हो जाता है और अपने एग्स को डोर्मेंट स्टेज में भेज देता है। और वो कब होता है? सर्दियों में। सर्दियाँ कब आती है? नवंबर से लेके फरवरी तक, है ना, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये सर्दियों का मौसम है, उस वक्त ये हाइबरनेशन के अंदर चला जाता है।
अब हम अगर इसकी life cycle की बात करें बेटा, तो इसकी life cycle has four stages, egg, grubs, pupa and adult. सबसे पहले अगर हम एग की बात करें, एक बारी में जो अंडा एक फीमेल अपनी लाइफ टाइम में ना सिक्सटी से लेके थ्री हंड्रेड तक एग्स ले करती है, ठीक है। ये एक सिंगल एग भी ले कर सकती है और एक ग्रुप में भी कि पचास एग का एक झुंड कर दिया, ठीक है, दस एग को एक ग्रुप में ले कर दिया, ठीक है। ये अंडे लगभग आपको इन प्लांट्स के रूट्स के अंदर ही मिलेंगे और ये ओवल होते हैं और ऑरेंज कलर के होते हैं, ठीक है। छः से पंद्रह दिन के बाद ये eggs get converted into grubs. Grubs are भुंड, भ्रुंड जैसे, वो गोल गोल छोटा सा, आप कई बार ऐसा ऐसा सा स्ट्रक्चर नहीं देखते सी शेप्ड का, कंपैक्ट सा, वो उनको हम बोलते हैं ग्रब्स। ये ग्रब्स क्रीमी येलो कलर के होते हैं, ठीक है। और यही ग्रब्स होते हैं जो कि रूट्स के ऊपर, जो ज़मीन के अंदर इसके स्टेम है उसके ऊपर, फ्रूट्स के ऊपर, या जो नीचे पत्ते पड़े होते हैं उसके ऊपर रहते हैं और उन, उनके ऊपर फीड करके डैमेज कोज कर रहे होते हैं, ठीक है। आफ्टर फोर मोल्टिंग, चार मोल्टिंग की प्रोसेस और बारह से पंद्रह दिन के बाद it get converted into pupa. Pupa बेटा स्मूथ होता है, ओवल शेप का होता है, बाहर की वॉल इसकी थिक होती है और बिल्कुल वाइट कलर का, थोड़ा सा ऑफ वाइट क्रीमिश सा कलर का होता है, ठीक है। और ये प्यूपा ना अक्सर ना वन सेंटीमीटर डेप्थ पे पाता है। और इसकी डायमेंशंस की बात करें हम seven point five M M से three point seven point five M M इसकी लेंथ होती है और इसकी width three point five M M होती है, ठीक है। उसके बाद it get converted into adult after seven to fourteen days, ठीक है। अगर हम एडल्ट के साइज़ की बात करें, पाँच से आठ एम एम इसकी लेंथ होती है, फोर एम एम इसकी विड्थ होती है, ठीक है। डोर्सल साइड यानी जहाँ पे उसका माउथ होता है उस साइड ये ऑरेंज रेड कलर का होता है और वेंट्रल साइड ये ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। इसका एक और करेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि इसके एब्डोमेन के ऊपर वाइट हेयर्स होते हैं। अगर हम इसके माउथ पार्ट्स की बात करें, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप्स इसके माउथ पार्ट्स होते हैं, ठीक है। This was about the life cycle of आपका रेड पंपकिन बीटल और ये कंप्लीट life cycle पच्चीस से चालीस दिन की होती है, ठीक है। एग से ग्रब, ग्रब से प्यूपा, प्यूपा से एडल्ट बनने की जो ये पूरी प्रोसेस है बेटा, ये पच्चीस से चालीस दिनों की होती है, ठीक है। अब हम इसके डैमेज की बात करें कि डैमेज कैसे कोज हुआ, तो इसका जो ग्रब है और इसका जो एडल्ट है, ठीक है, तो ये जो आपका कुकरबिटेसी फैमिली है, इसके बर्ड्स के फ्लावर्स के ऊपर, अंडरग्राउंड रूट्स के ऊपर, अंडरग्राउंड स्टेम के ऊपर और फ्रूट्स के के अंदर बोर कर जाता है, उसके अंदर घुस जाता है और अंदर से उसको खोखला कर देता है, जिसकी वजह से अब वो आपकी फसल ख़राब हो जाती है, ठीक है। आपने कभी-कभी देखा है ना कि घिया के अंदर एक होल सा, एक टनल सी बनी मिलती है, वो एक्चुअली ना कीड़े ने की हुई होती है, ठीक है, तो वो आपकी क्वालिटी और क्वांटिटी ऑफ वेजिटेबल ख़राब कर देता है। ठीक है, अब लेट सपोज आपकी फसल में लग गया है कीड़ा, लगना स्टार्ट हो गया है, इन्फेस्टेशन स्टार्ट हो गई है, अब आप उसको कंट्रोल कैसे करोगे? ठीक है, इसके कंट्रोल के सबसे कॉमन मेथड्स हैं। सबसे पहले आप रेजिस्टेंट वैरायटीज़ को यूज़ करो, ऐसे सीड्स को, ऐसी बेलों को बो जो रेजिस्टेंट वैरायटीज़ के हो, जिसके ऊपर ये कीड़ा लग ही ना सके, सर्वाइव ही ना कर सके। केमिकल मेथड्स बड़े कॉमन होते हैं, ठीक है, आप केमिकल मेथड्स को यूज़ कर सकते हो। Zero point zero three percent dimethionate सबसे कॉमन यूज़ होने वाला केमिकल है for this family of vegetables. उसके अलावा जो फ्रूट्स आपके इन्फेस्ट हो गए हैं ना, आपके ख़राब हो गए हैं, हम उनको कलेक्ट करो और उसको डिस्ट्रॉय करो, क्योंकि अगर कोई उसको कंज्यूम करेगा और कोई उसको खाएगा तो उससे वो बीमार ही पड़ेगा और इट इज़ नॉट गुड, है ना। उसके अलावा ना एक कंपोजिशन सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, उसके अंदर क्या करते हैं हम, 20 लीटर पानी के अंदर 20 ग्राम मेलेथियन, 500 ग्राम जैगरी गुड़ और 200 ग्राम ईस्ट मिलाकर हम उसको अपनी क्रॉप के ऊपर, अपनी फसल के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। ठीक है, so this was about the insect pest of vegetable. अभी हमने रेड पम्पकिन बीटल यानी Aulacophora foveolis के बारे में डिस्कस किया। Still if you have any doubt you can comment in the comment section. Keep watching. Thank you.